हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच हिंदी रिमझिम का दूसरा पाठ, फसलों का त्योहार। सबसे पहले हम आपको इस पाठ का सारांश बताएंगे और फिर उसके बाद पाठ में पूछे गए प्रश्नों के उत्तर भी। तो बच्चों, शुरू करते हैं कक्षा पाँच हिंदी रिमझिम का दूसरा पाठ, फसलों का त्योहार। तो बच्चों, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, जाड़ा का मौसम है, दस दिनों से सूरज नहीं उगा है। हम लोग सूरज के इंतज़ार में हैं, रजाई से निकलने की हिम्मत नहीं हो रही है। तो बच्चों, आपने देखा होगा, जब सर्दियों का मौसम होता है, ठंड ज़्यादा होती है, तो हम लोग क्या करते हैं, सूरज के निकलने का इंतज़ार करते हैं और रजाई से निकलने की हमारी हिम्मत नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि हमें ठंड बहुत लगती है। लेकिन खिचड़ी, यानी कि जिसे लोग मकर संक्रांति के नाम से जानते हैं और कहीं-कहीं लोग मकर संक्रांति को खिचड़ी का त्यौहार भी बोलते हैं, लेकिन खिचड़ी का त्यौहार आ गया है। अतः जाड़ा के बावजूद हम सभी नहा धोकर एक कमरे में इकट्ठा हो गए। दादा, चाचा और पापा ने सफ़ेद चकाचक मांड लगी धोती और कुर्ता पहना हुआ है। तो बच्चों, यहाँ पर जो है कहा गया है कि दादा ने, चाचा ने और पापा ने सफ़ेद चकाचक मांड लगी धोती और कुर्ता पहना हुआ है। आप जानते हैं मांड क्या होती है? बच्चों, मांड होती है एक तरफ का एक तरह से गाढ़ा पदार्थ होता है। एक मांड, जैसे आपने चावल देखे होंगे, जब चावल पकाते हैं तो उसके ऊपर एक गाढ़ा सा पदार्थ जो है जम जाता है। जैसे आपने देखा होगा, जब आपकी मम्मा चावल पकाती है तो चावल के ऊपर जो पानी पड़ा होता है वो जो एक ऐसा हो जाता है, गाढ़ा सफ़ेद रंग का हो जाता है। और बच्चों, जो मांड होती है इसको अगर कपड़े पे लगाते हैं तो कपड़ा जो है कड़क और चमकदार बन जाता है। तो यहाँ पर यही कहा गया है कि दादा, चाचा, पापा ने सफ़ेद चकाचक मांड लगी धोती और कुर्ता पहना हुआ है। तो जैसे मैंने आपको बताया, मांड का मतलब होता है एक तरह का सफ़ेद और गाढ़ा तरल पदार्थ। सामने मचिया पर खादी की सफ़ेद साड़ी पहने हुए दादी बैठी है और दादी भी बैठी हुई है खादी की सफ़ेद साड़ी पहने हुए। उनके बाल धुलने के बाद सफ़ेद सेमल की रुई जैसे हो गए हैं। बच्चों, आपने सेमल का पौधा देखा है? सेमल एक पौधा होता है तो उस पे जो है सेमल के पौधे पे जैसे कपास की रुई होती है ना, उसी प्रकार से सेमल के जो पौधा होता है उस पे जो फल निकलता है उसमें से रुई की तरह रेशा निकलता है, जो कि सफ़ेद रंग का होता है। उनके सामने केले के कुछ पत्ते कतार में रखे हैं, जिस पर तिल, आपने देखे होंगे काले और सफ़ेद तिल, मिठा यानी कि गुड़, चावल आदि रखे हुए हैं। दादी ने हम सबसे उन चीज़ों को बारी बारी से छूने और प्रणाम करने के लिए कहा। बाद में इन्हें दान दे दिया गया। तो बच्चों, अपने जो है रिवाजों के अनुसार जैसे कि उनके इलाके में चलता होगा, उसी प्रकार से दादी ने कहा कि इन सब चीज़ों को आप बारी बारी से छुओ। किन चीज़ों को? तिल, मिठा, गुड़ और चावल जो वहाँ पे रखे हुए थे, उन सबको जो है दादी ने कहा कि बच्चों को कि आप इन्हें बारी बारी से छुओ और उसके बाद इन्हें प्रणाम करने के बाद इन्हें दान दिया जाएगा। इसके बाद बच्चों, यहाँ पर कहा गया है कि खिचड़ी के दिन चूड़ा, दही और खिचड़ी खाने का रिवाज है। खिचड़ी के दिन यानी कि खिचड़ी कब होती है? मैंने आपको बताया था मकर संक्रांति को कहीं कहीं लोग खिचड़ी का त्यौहार भी बोलते हैं। जब हम लोग मकर संक्रांति का त्यौहार, जैसे आप लोग मकर संक्रांति का त्यौहार बोलते हैं, तो उसे कहीं कहीं लोग जो है खिचड़ी का त्यौहार भी बोलते हैं। और खिचड़ी के दिन जो है चूड़ा, चूड़ा क्या होता है? चावल का, दही और खिचड़ी खाने का रिवाज है। किंतु अपी दीदिया को दोनों में से कोई चीज़ पसंद नहीं है, फिर भी उन्हें दोनों चीज़ें खानी होंगी क्योंकि आज खिचड़ी का त्यौहार है। इस दिन तिल, गुड़ और चीनी के तिलकुट भी खाए जाते हैं, जो बड़े ही स्वादिष्ट लगते हैं। आगे यहाँ पर कहा है, जनवरी माह के मध्य में भारत के लगभग सभी प्रांतों में फसलों से जुड़ा कोई ना कोई त्यौहार मनाया जाता है। बच्चों, आपको पता है ना, एक साल में कितने महीने होते हैं? बारह महीने। और सबसे पहला महीना होता है जनवरी का। और जनवरी माह के मध्य में, मध्य का मतलब बीच में, भारत के लगभग सभी प्रांतों में फसलों से जुड़ा कोई ना कोई त्यौहार मनाया जाता है। हमारे देश का नाम क्या है? भारत। और हमारे देश में जो है जनवरी माह के मध्य में यानी कि जनवरी के बीच में दस से पंद्रह बीस तारीख तक सभी प्रांतों और इलाकों का अपना रंग और अपना ढंग नज़र आता है। यहाँ पर जो है कहा गया है कि सभी जगह जो है पूरे देश में, पूरे भारत देश में जो है कोई ना कोई त्यौहार जनवरी माह के बीच में लगभग मनाया जाता है और सभी प्रांतों और इलाकों का अपना रंग और अपना ढंग नज़र आता है, यानी कि अपने अपने तरीके से सभी त्यौहार मनाते हैं।
इस दिन सब लोग अच्छी पैदावार की उम्मीद और फसलों के घर में आने की खुशी का इजहार करते हैं। इस दिन क्या होता है बच्चों कि जो खेत में जो पैदावार होती है, जो फसलें होती हैं, तो लोग समझते हैं कि इस दिन जो है अच्छी पैदावार जो है होगी और घर में आएगी, खुशियाँ आएंगी। फसलों के घर आने की खुशियों का जो है लोग खुशियाँ मनाते हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश में मकर संक्रांति या तिल संक्रांति, असम में बिहू, केरल में ओणम, तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, गुजरात में पतंग का पर्व सभी खेती और फसलों से जुड़े हुए त्यौहार हैं। तो बच्चों आपने यहाँ पर देखा कई सारे त्योहारों के नाम आपने यहाँ पर देखे। ये सारे के सारे त्यौहार जो है भारत देश में यानी कि हमारे देश में मनाए जाते हैं। कौन कौन से मनाए जाते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश में किस नाम से मनाते हैं? मकर संक्रांति या तिल संक्रांति के नाम से। असम में बिहू के नाम से, केरल में ओणम, तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी और झारखंड में, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, गुजरात में पतंग का पर्व सभी खेती और फसलों से जुड़े त्यौहार हैं। तो आपने देखे यहाँ पर कि ये जो है बहुत सारे त्योहारों के नाम यहाँ पर लिखे हुए थे, आपने जो देखे कौन कौन से देखे आपने, आप याद रखें। उत्तर प्रदेश यहाँ पर आप देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश में मकर संक्रांति या तिल का त्यौहार, तिल संक्रांति। असम में बिहू, केरल में ओणम, तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, गुजरात में पतंग का पर्व सभी जो है किससे संबंधित है? खेती और फसलों से जुड़े हुए त्यौहार हैं। इसके बाद बच्चों इन्हें जनवरी से मध्य अप्रैल तक अलग अलग समय में मनाया जाता है। क्या कहा गया है कि इन त्योहारों को आपने देखा कब मनाया जाता है? जनवरी के बीच के बीच की तारीखों से और अप्रैल तक जो है इनको मनाया जाता है। इसके बाद आगे यहाँ पर देखते हैं, झारखंड में सरहुल काफ़ी धूमधाम से मनाया जाता है। आपने देखा कि यहाँ पर जो है झार झारखंड जो लिखा हुआ है, झारखंड में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? सरहुल का त्यौहार। आपने देखा यहाँ झारखंड में सरहुल काफ़ी धूमधाम से मनाया जाता है। अलग अलग जनजातियाँ इसे अलग अलग समय में मनाती हैं। इस दिन साल के पेड़ की पूजा की जाती है। किस पेड़ की पूजा की जाती है? साल एक पौधा होता है और उसके पेड़ की जो है पूजा की जाती है। साल के पेड़ की पूजा की जाती है। कब की जाती है? सरहुल में। सरहुल का जो त्यौहार होता है जो झारखंड में मनाया जाता है, उसमें जो है साल के पेड़ की पूजा की जाती है। इसी समय से मौसम बहुत खुशनुमा हो जाता है। खुशनुमा मतलब बहुत अच्छा हो जाता है मौसम। इस दिन से बसंत ऋतु की शुरुआत मानी जाती है। धान की भी पूजा की जाती है। पूजा किया हुआ आशीर्वादी धान अगली फसल में बोया जाता है। तो बच्चों, यहाँ पर जो है आगे कहा गया है कि तमिलनाडु में फसलों से जुड़ा त्यौहार पोंगल है। आप समझे इसे, तमिलनाडु में कौन सा मनाया जाता है फसलों से जुड़ा हुआ त्यौहार? पोंगल। इस दिन खरीफ की फसलें, खरीफ की कौन कौन सी फसलें होती हैं, जैसे कि चावल, अरहर, मसूर आदि केटकर घरों में पहुंचती हैं। कटकर है यहाँ पर, ये केटकर नहीं है, कटकर घरों में पहुंचती हैं। तमिलनाडु में फसलों से जुड़ा हुआ त्यौहार कौन सा है? पोंगल। तमिलनाडु का त्यौहार कौन सा है? पोंगल। और इस दिन क्या होता है, जो खरीफ की फसलें हैं उन्हें जो है काट कर घर में लाया जाता है, जैसे चावल, अरहर, मसूर आदि। इसके बाद हर घर में मिट्टी का नया मटका लाया जाता है। कहाँ पर? तमिलनाडु में। हर घर में जो है मिट्टी का नया मटका लाया जाता है। इसमें नए चावल, दूध और गुड़ डालकर उसे पकने के लिए धूप में रख देते हैं। इसके बाद जैसे ही दूध में उफान आता है और चावल मटके से बाहर गिरने लगता है तो पोंगला यानी कि पोंगला पोंगल पोंगला पोंगल के स्वर गूंजने लग जाते हैं। कैसे गूंजते हैं पोंगला पोंगल के स्वर? पहले क्या करते हैं, घर में एक नया जो है मटका लाते हैं, उसमें नए चावल, दूध और गुड़ डालकर उसे पकने के लिए धूप में छोड़ देते हैं। जैसे ही दूध में उफान आता है यानी कि दूध उबलने लग जाता है और दूध चावल मटके से बाहर निकलने लग जाता है तो लोग क्या बोलते हैं, ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के बोलते हैं पोंगला पोंगल पोंगला पोंगल। कौन सी जगह की बात कर रहा हूँ मैं? मैंने कहा था तमिलनाडु में। बच्चों ध्यान दें आप कि तमिलनाडु में जो है पोंगल त्यौहार मनाया जाता है। ये फसलों से जुड़ा हुआ त्यौहार है। तो ये था इस कहानी का सारांश। आगे बच्चों यहाँ पर देखते हैं फ़सलों के त्योहार पाठ के प्रश्न और उनके उत्तर, जो कि आपकी पुस्तक में आपको देखने को मिलेंगे। तो पाठ्य पुस्तक का अभ्यास आइए करते हैं यहाँ पर। सबसे पहला प्रश्न है आपके लिए। तो बच्चों यहाँ पर जो है आपके लिए सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पर, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं मौसम का अंदाज, यहाँ पर देख रहे हैं आप, पहला प्रश्न है लिखा हुआ, खिचड़ी में ऐसन जाड़ा हम पहले कब्बो ना देखनी, यहाँ तुम खिचड़ी से क्या मतलब निकाल रही हो या रहे हो? तो उत्तर होगा आपका, इस संवाद में खिचड़ी शब्द का अर्थ मकर संक्रांति के समय से है। बच्चों, मैंने पहले आपको बताया था कि मकर संक्रांति को ही कहीं-कहीं लोग जो है खिचड़ी के नाम से जानते हैं। तो इस संवाद में इस प्रश्न का उत्तर यही होगा कि इस संवाद में खिचड़ी शब्द का अर्थ मकर संक्रांति के समय से है। उसके बाद यहाँ पर दूसरा प्रश्न आपके लिए, आप देख रहे हैं यहाँ पर, क्या कभी ऐसा हो सकता है कि सूरज बिल्कुल ही ना निकले? अगर ऐसा हो तो अपने साथियों के साथ बातचीत करके लिखो। तो बच्चों, ऐसा क्या आपने भी देखा कि कभी सूरज निकले ही नहीं? आइए उत्तर देखते हैं यहाँ पर आप कैसे लिखेंगे। उत्तर होगा आपका, सूरज बिल्कुल ही ना निकले ऐसा होना तो संभव नहीं। हाँ, यह हो सकता है कि सूरज धुंध, बादल या प्रदूषण के कारण हमें ना दिखे। तो बच्चों, सूरज से हमें क्या मिलता है? रोशनी मिलती है। आप जानते हैं कि अगर सूरज नहीं निकलेगा तो अंधेरा ही रहेगा, इसलिए सूरज तो रोज़ निकलता है, लेकिन हमें किन कारणों से दिखाई नहीं देता? धुंध के कारण दिखाई नहीं देता, कोहरा लगा होता है या बादल लगे होते हैं या अत्यधिक प्रदूषण होता है तो हमें वो दिखता नहीं है। इसलिए आपका उत्तर होगा कि सूरज बिल्कुल ही ना दिखे, ना निकले, ऐसा होना तो संभव नहीं है। हाँ, यह हो सकता है कि सूरज धुंध, बादल या प्रदूषण के कारण हमें ना दिखे। अगर ऐसा होता है तो दिन में ही अंधेरा लगेगा और मौसम ठंडा हो जाएगा। हमें बाहर निकलने, काम करने में मुश्किल होगी। रोशनी के लिए दिन में लाइट जलानी पड़ेगी, जिससे बिजली ज़्यादा खर्च होगी। तो ये होगा बच्चों आपके लिए दूसरे प्रश्न का उत्तर, जिसे आप यहाँ से देख के लिख सकते हैं। इसके बाद आइए देखते हैं यहाँ पर तीसरा प्रश्न। तो बच्चों, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, तीसरा प्रश्न आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो यहाँ पर जो है तीसरा प्रश्न पढ़ते हैं, क्या लिखा है यहाँ पर? बाहर देखने के समय का अंदाज़ा क्यों नहीं हो पा रहा था? जिनके पास घड़ी नहीं होती वे समय का अनुमान किस तरह लगाते हैं? तो बच्चों, इसका उत्तर होगा, अध्याय पढ़कर पता चलता है कि बाहर सूरज नहीं निकला था, इसलिए समय का अंदाज़ा नहीं हो पा रहा था। जिनके पास घड़ी नहीं होती वे समय का अनुमान सूरज की स्थिति, दिशा को देखकर लगाते हैं। सुबह सूरज पूरब की ओर और दिन में सर के ऊपर और शाम को पश्चिम की ओर दिखता है। तो बच्चों, पुराने समय में भी लोगों के पास घड़ियाँ नहीं होती थी, लेकिन लोग अपना सभी काम जो है समय पर करते थे, यानी कि सही समय पर, नियत समय पर करते थे। तो बताइए कैसे? तो आपका उत्तर होगा यहाँ पर कि अध्याय पढ़कर पता चलता है, यानी कि जो आपने लेसन पढ़ा उससे पढ़कर जो है पता चलता है कि बाहर सूरज नहीं निकला था, इसलिए समय का अंदाज़ा नहीं हो पा रहा था। जिनके पास घड़ी नहीं होती वे समय का अनुमान सूरज की स्थिति और दिशा को देखकर लगाते हैं। आप सभी जानते हैं बच्चों, सूरज जो है कहाँ निकलता है, सुबह सुबह कहाँ दिखाई देता है हमें? पूरब दिशा की ओर। जिधर को सूरज निकलता है उसे क्या कहते हैं? पूरब। और जहाँ सूरज छिपता है उसे क्या कहते हैं? पश्चिम। तो सुबह सूरज जो है पूरब की ओर, और दिन में कहाँ होता है सूरज? पूरब से निकल के पश्चिम की ओर सूरज चलता है। तो दिन में कहाँ होता है? हमारे सर के ऊपर। दिन में कहाँ होता है? सर के ऊपर, और शाम को पश्चिम की ओर दिखता है। तो बच्चों, इस प्रकार से हम अंदाज लगा सकते हैं कि अगर सर के ऊपर सूरज है तो इसका मतलब दोपहर हो रखी है, और यदि पूरब की ओर यानी कि किनारे पे जो है जिधर से सूरज निकलता है वहीं है तो अभी सुबह है, और पीठ पीछे अगर सूरज हो जाता है तो इसका मतलब पश्चिम की दिशा की ओर है सूरज, इसका मतलब शाम हो चुकी है। इसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न, तुम्हारी जुबान। इन वाक्यों को अपने घर की भाषा में लिखो। आज ई लोग के उठ के नईखे का। तो यहाँ पर जो है हिंदी भाषा में यदि आप लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे इन वाक्यों को अपने घर की भाषा में? आपके घर की भाषा कौन सी है ये आपको मालूम होगा, लेकिन यहाँ पर जो पाठ के अनुसार दिया हुआ है तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आज ई लोग के उठे के नहीं का, इसका मतलब आज ये लोग उठे कि नहीं। हिंदी भाषा में हम इसे लिखेंगे आज ये लोग उठेंगे नहीं क्या। तो पहाड़ी भाषा में हो, जो होगा इसमें लिखा हुआ आज इना लोका उठना नहीं क्या। तो आप देखें अपनी भाषा में आप इसे लिख सकते हैं कि किस प्रकार से आप लिखेंगे। इसके बाद ख है इसका ख पार्ट, जा भाग के देख केरा के पत्ता आयल की ना। इसका मतलब होगा हिंदी में कि जा भाग कर देख केले के पत्ते आए कि नहीं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, जा भाग कर देख केले के पत्ते आए कि नहीं, इसका मतलब होगा किसका मतलब? जा भाग के देख केरा के पत्ता आइल की ना। इस लाइन का मतलब होगा हिंदी में जा भाग कर देख केले के पत्ते आए कि नहीं। और यहाँ पर आप अपनी पहाड़ी भाषा में या अपनी जो भी आपके क्षेत्र की भाषा है उसमें आप स्वयं लिखेंगे कि आपकी भाषा में इसको कैसे बोलेंगे, जा भाग कर देख केले के पत्ते आए कि नहीं।
आगे बच्चों, भारत तेरे रंग अनेक। तो यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं भारत तेरे रंग अनेक में किस प्रकार से उत्तर लिखा हुआ है। विविधता हमारे देश की पहचान है। यहाँ पर जो प्रश्न आप देख रहे हैं, पहले आप प्रश्न देखें कि विविधता हमारे देश की पहचान है, फ़सलों के त्यौहार हमारे देश के विविध रंग रूपों का एक उदाहरण है। नीचे विविधता के कुछ और उदाहरण दिए गए हैं। पांच पांच बच्चों का समूह एक एक उदाहरण लें और उस पर जानकारी इकट्ठा करें। कैसे करके आप जानकारी के लिए चित्र, फोटोग्राफ, कहानी, कविता, सूचना परक सामग्री के रूप में हो सकती है आपके पास। हर समय इस जानकारी को कक्षा में प्रस्तुत करें। और भाषा, कपड़े, नया वर्ष, भोजन, लोक कला, लोक संगीत, तो आप इसमें से सब पे जो है कुछ ना कुछ लिखेंगे, एक एक दो दो लाइनें कि हमारे देश में जो है विविधता की, हमारे देश की जो विविधता है वही हमारे देश की पहचान है। हमारे देश में क्या है, अलग अलग भाषा के लोग रहते हैं, अलग अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। जो नया वर्ष है हमारे देश में अलग अलग तरह से मनाया जाता है। भोजन भी हमारे देश में लोग अलग अलग तरह से करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा पहाड़ों के लोग जो है अलग भोजन पकाते हैं, अलग प्रकार के व्यंजन वहाँ पे बनाए जाते हैं और शहरों में अलग प्रकार से। तो अलग अलग राज्यों में जैसे कि बिहार में कुछ अलग तरह के भोजन पकाए जाते हैं, गुजरात में कुछ और चीज़ें पकाई जाती हैं। इस प्रकार से आपने लिखना है कि जो जो आपको जानकारी हो। नया वर्ष, भोजन, लोक कला वहाँ की क्या है, लोक संगीत वहाँ पर क्या है, जैसे आपने देखा होगा। तो उत्तर होगा आपका, यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर। आपकी जानकारी के लिए आप यहाँ पर जो है उत्तर देख सकते हैं। उत्तर पहला, भाषा। भाषा के बारे में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि भारत के हर राज्य में अलग अलग भाषा और बोलियाँ बोली जाती हैं। जैसे हिमाचल में कौन सी बोली बोली जाती है? पहाड़ी, कहलूरी, चंबियाली, मडियाली। पंजाब में पंजाबी, हरियाणा में हरियाणवी और केरल में मलयालम, तमिलनाडु में तमिल। ये सारी भाषाएँ जो है अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग प्रांतों में बोली जाती हैं। लेकिन राष्ट्रभाषा के रूप में सारे भारत देश में किसका प्रयोग होता है? हिंदी का प्रयोग होता है। आगे बच्चों देखते हैं भाषा के बाद यहाँ पर कपड़ों की बात की जा रही है। कपड़े जो है हमारे देश में जो है किस किस प्रकार के अलग अलग प्रांतों में अलग अलग राज्यों में जो है पहने जाते हैं, उनके क्या नाम है यहाँ पर देखते हैं। आइए कपड़े की बात करते हैं तो भारत के विभिन्न राज्यों में ऋतुओं और मौसम के अनुसार अलग अलग प्रकार व अलग अलग कपड़ों कपड़े से बने वस्त्र पहने जाते हैं। जैसे ठंडे इलाकों में ऊन से बने मोटे वस्त्र यानी कि मोटे कपड़े, गर्म इलाकों में सूती कपड़े से बने वस्त्र। मौसम और जलवायु के अनुसार रंगों में भी परिवर्तन आ जाता है। जैसे ठंडे इलाकों में गहरे गाढ़े रंग और गर्म इलाकों में हल्के गहरे रंग के वस्त्र पहने जाते हैं। तो आप यहाँ पर से लिख सकते हैं कि कपड़े जो है किस प्रकार से भारत में अलग अलग क्षेत्रों में और अलग अलग मौसम में पहने जाते हैं। इसके बाद नया वर्ष की बात करते हैं तो दुनिया भर में नया साल अलग अलग तरीके और परंपराओं के साथ मनाया जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा बच्चों, यहाँ पर देखिए नया साल, नया वर्ष। दुनिया में भर में नया साल अलग अलग तरीके से और अलग अलग परंपराओं के साथ मनाया जाता है। तो हिंदू नववर्ष आपने देखा होगा किस तरह से मनाते हैं और कब मनाते हैं। हिंदू नववर्ष का प्रारंभ चैत मास की शुक्ल पक्ष की प्रथम तिथि से मनाया जाता है। तो यहाँ पर हिंदू वर्ष की बात की जा रही है। हिंदू नववर्ष जो है आपने देखा होगा बच्चों, अगर आपको नहीं मालूम होगा तो अपने घर में बड़े बूढ़े बुजुर्ग लोगों से पूछें कि चैत्र का महीना कौन सा होता है। हिंदू नववर्ष का जो प्रारंभ होता है वो चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की प्रथम तिथि से माना जाता है। तो आप घर में पूछ सकते हैं कि चैत का महीना कब से आरंभ होता है। वैसे जो है आपके अंदाज के लिए बता दूं, फरवरी मार्च के बाद ही जो है नववर्ष मनाया जाता है। मार्च अप्रैल में जो है ये चैत का महीना माना जाता है। इस दिन से विक्रम संवत के नव वर्ष की शुरुआत होती है। प्रचलित अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार यह तिथि माह अप्रैल में आती है। तो मैंने जैसे आपको बताया था कि मार्च अप्रैल में जो है लगभग चैत का महीना आरंभ होता है। तो हिंदू नववर्ष का जो कैलेंडर होता है, कैलेंडर बच्चों हमारे देश में कई तरह के होते हैं, जैसे कि अंग्रेजी कैलेंडर जो कि आप पढ़ते हैं, हमेशा स्कूलों में पढ़ते हैं, आप देखते हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून। तो ये किस कैलेंडर के हिसाब से होती हैं तारीखें? अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से। तो इसी प्रकार हिंदू नववर्ष का भी एक कैलेंडर होता है जिसमें चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और फाल्गुन करके बारह महीने लिखे होते हैं। तो बारह महीनों का हिंदू नववर्ष भी होता है और अंग्रेजी कैलेंडर भी बारह महीने का होता है। तो आप जो कैलेंडर स्कूलों में देखते हैं ये कौन सा होता है? अंग्रेजी कैलेंडर। और हिंदू नववर्ष का कैलेंडर में चैत्र मास से पहला महीना शुरू होता है, जबकि अंग्रेजी कैलेंडर में जनवरी के महीने से। तो आगे बच्चों यहाँ पर देखते हैं ईसाई नववर्ष की बात करते हैं। तो ईसाई नववर्ष एक जनवरी से आरंभ होता है और इकतीस दिसंबर को एक वर्ष पूरा हो जाता है, जिसे हम आपको बता रहे थे अंग्रेजी कैलेंडर, इसको बोलते हैं ईसाई नववर्ष। तो इसका जो है एक जनवरी से आरंभ होता है और इकतीस दिसंबर को यह एक वर्ष पूरा हो जाता है। पूरे कितने महीने होते हैं? बारह महीने। इसके बाद फारसी नववर्ष, फारसी धर्म में नया वर्ष नवरोज उत्सव के रूप में मनाया जाता है। सामान्यतः नवरोज का उत्सव 19 अगस्त को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 3000 वर्ष पूर्व शाह जमशेद जी ने की थी। तो बच्चों, आप इसे भी याद रख सकते हैं आपके जो है जनरल नॉलेज के लिए। ये यहाँ पर अच्छी बात लिखी हुई है कि जो है फारसी धर्म में नया वर्ष जो है नवरोज उत्सव के रूप में मनाया जाता है। फारसी धर्म के लोग जो है, पर्शियन लोग जो होते हैं, और सामान्यतः नवरोज का उत्सव 19 अगस्त को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 3000 वर्ष पूर्व हुई थी। और किसने की थी? शाह शमशेद जमशेद जमशेद जी ने की थी। आगे बच्चों आगे बच्चों आप यहाँ पर देख रहे हैं पंजाबी नववर्ष। आपने पंजाबी नववर्ष का कैलेंडर तो देखा नहीं होगा, लेकिन पंजाबी नववर्ष यहाँ पर आपको हम बता रहे हैं, कई बच्चों ने देखा भी होगा। पंजाब में नए वर्ष का उत्सव अप्रैल मास में बैसाखी वर्ष के रूप में मनाया जाता है। नए साल का प्रारंभिक नानक शाही कैलेंडर के अनुसार माना जाता है। तो बच्चों, पंजाब में नव वर्ष कब से मनाया जाता है? अप्रैल मास में बैसाखी के रूप में मनाया जाता है। बैसाखी आपने सुना, बैसाखी एक त्यौहार होता है पंजाब में, उससे जो है नव वर्ष जो है पंजाब का शुरू माना जाता है। इसके बाद बच्चों आइए देखते हैं यहाँ पर जैन नववर्ष। यहाँ पर देखते हैं जैन नववर्ष। तो जैन नववर्ष जो है दीपावली के अगले दिन से आरंभ माना जाता है। इसे वीर निर्वाण संवत भी कहा जाता है। इसके बाद आगे देखते हैं यहाँ पर भोजन। अब बात करते हैं भोजन की कि भारत के जो है यानी कि हमारे देश के अलग अलग प्रांतों में अलग अलग राज्यों में जो है किस प्रकार के भोजन जो है परोसे जाते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं आप भोजन। भोजन की बात करते हैं सबसे पहले तो भारत के विभिन्न राज्यों में अलग अलग प्रकार के भोजन पकते हैं। भोजन रीति रिवाजों, जलवायु, मौसम, उपलब्ध सामग्री के अनुसार बदलते हैं। यानी कि जिनके यहाँ जो जो चीज़ें मिलती हैं उन चीज़ों से भोजन बनाया जाता है। कहीं जो है चावल अधिक होता है तो कहीं जो है गेहूँ अधिक होते हैं, कहीं जो है कुछ अलग अन्य तरह के पकवान बनाए जाते हैं। जहाँ मक्का अधिक होती है वहाँ मक्के की रोटी बनती है। इसी प्रकार से आइए जानते हैं यहाँ पर, जैसे वड़ा पाव महाराष्ट्र का, ढोकला गुजरात का, दाल बाटी चूरमा राजस्थान का। यहाँ पर देख रहे हैं आप कि जो है वड़ा पाव कहाँ का है? महाराष्ट्र का है। और ढोकला कहाँ का? गुजरात का। दाल बाटी चूरमा यहाँ पर जो है राजस्थान का आप देख सकते हैं। बिरयानी आंध्र प्रदेश की, मक्की की रोटी और सरसों का साग कहाँ का? पंजाब का। लिट्टी चोखा कहाँ का? बिहार का। और डोसा तमिलनाडु का, हिमाचल के सिद्धू, अस्कलू, बाबरू। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग जो है राज्यों के अलग अलग प्रांतों के भोजनों के नाम लिखे हुए हैं। आप इन्हें अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं कि कौन से प्रांत में, कौन से राज्य में कौन सा भोजन जो है प्रसिद्ध है।
इसके बाद आइए जानते हैं यहाँ पर लोक कला की बात करते हैं। तो भारत को अलग अलग राज्यों, भारत के जो अलग अलग राज्यों में विभिन्न कलाएँ प्रचलित हैं, जो भारत की प्राचीन संस्कृति को जीवित बनाए हुए हैं। भारत की प्रसिद्ध लोक चित्रकलाएँ हैं बिहार की मधुबनी चित्रकारी, आंध्र प्रदेश की निर्मल चित्रकारी, ओडिशा राज्य की पत्ता चित्रकारी और इसी तरह लोक कला के अन्य अनेक रूप हैं। लोक कला केवल चित्रकारी तक ही सीमित नहीं है, इसके अन्य रूप व स्वरूप भी हैं, जैसे कि गृह सज्जा, मिट्टी के बर्तन, जेवर, कपड़ा, वस्त्र, डिजाइन आदि। तो बच्चों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भारत की जो है लोक कलाओं की बात की जा रही है। बिहार की मधुबनी की जो चित्रकला, चित्रकारी है वो काफ़ी प्रसिद्ध है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश की निर्मल चित्रकारी, उड़ीसा राज्य की पत्ता चित्रकारी और इसी प्रकार से अन्य राज्यों की भी जो है चित्रकारियाँ और लोक कलाएँ जो है प्रसिद्ध हैं। आगे यहाँ पर बात करते हैं लोक संगीत की, जैसे कि आपने कई प्रकार के संगीत सुने होंगे, हिंदी में, पंजाबी में और इंग्लिश सॉन्ग भी आप सुनते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं, केवल हम देख रहे हैं अपने देश के, भारत के लोक संगीत के बारे में। तो भारत के सभी राज्यों में उनकी संस्कृति, परंपराओं, विरासत और पसंद के अनुसार विभिन्न लोक संगीत हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश में जो है मदिगा, दप्पू, माला, जमिदिका आदि जो है लोक संगीत प्रसिद्ध हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं असम में असम में बिहू गीत, कामरूपी लोकगीत, टोकरी गीत और इस प्रकार के गीत जो है लोक संगीत के अंतर्गत गाए जाते हैं, बजाए जाते हैं। बंगाल का जो है लोक संगीत क्या है, बटियाली और बहुला। आगे गुजरात का गुजरात का आप देख रहे हैं यहाँ पर, आप सभी जानते हैं गरबा आजकल सारे देश में जो है बड़े धूमधाम से गरबा का जो है नृत्य किया जाता है, गरबा किया जाता है और गाया जाता है। गरबा में नृत्य किया जाता है और गरबा गाया भी जाता है। तो गुजरात का गरबा और दोहा, छत्तीसगढ़ का आप देख सकते हैं पंडवानी। और इसके बाद लोक संगीत की बात करते हैं यहाँ पर। यहाँ पर जो है देखा आपने लोक संगीत और आगे लोक संगीत की बात करते हैं यहाँ पर अन्य राज्यों की। महाराष्ट्र में देख सकते हैं आप यहाँ पर कर्नाटक और महाराष्ट्र में, तो कर्नाटक के भावगीते और महाराष्ट्र का भावगीते लावणी और महाराष्ट्र में और भी है पोवादा, भरूद, गोंधाल, अभंग और तुम्बादी। उड़ीसा का आप देख सकते हैं, उड़ीसा में ओडिसी और संबलपुरी। हिमाचल में आप देख सकते हैं झुरी, लमण और नाटी। इसी प्रकार से जो है आपने देखा कि लोक संगीत जो है भारत देश में अलग अलग प्रांतों में अलग अलग तरह के लोक संगीत प्रसिद्ध हैं। इसके बाद आइए देखते हैं यहाँ पर प्रश्न दूसरा, तुम्हें कौन सा त्यौहार सबसे अच्छा लगता है और क्यों? इस दिन तुम्हारी दिनचर्या क्या होती है? तो बच्चों, आप वैसे तो खुद ही जानते हैं कि आपको कौन सा त्यौहार सबसे अच्छा लगता है। हो सकता है किसी को होली का त्यौहार अच्छा लगता हो, किसी को दिवाली अच्छी लगती हो।
उत्तर होगा आपका कि हमें दिवाली का त्यौहार सबसे अच्छा लगता है। आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं, जो आपको त्यौहार अच्छा लगता है उसके बारे में आप स्वयं भी लिख सकते हैं बच्चों, क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं दिवाली की, तो हमें दिवाली का त्यौहार सबसे अच्छा लगता है क्योंकि इसकी तैयारी कई दिन पहले से शुरू हो जाती है। बाजार सज जाते हैं, सजने लग जाते हैं, हर तरफ अजब सी रौनक होती है। इस दिन हमारा दिन शुभ नहाने धोने से शुरू होता है। घर पर सभी लोग मेहमानों का स्वागत करते हैं, मिलकर दावत बनाते हैं, हम खूब खेलते हैं, मिठाइयाँ, खील, खिलौने और बतासे खाते हैं। शाम को लक्ष्मी माता की पूजा करते हैं, पड़ोसियों को मिठाइयाँ बांटते हैं, पटाखे चलाते हैं, दुआल्ठा जलाते हैं, यानी कि दिया बत्ती वगैरह जलाते हैं, बड़ा मज़ा करते हैं। हम कई बार नानी के घर भी जाते हैं। तो बच्चों, इस प्रकार से आप जो है दिवाली का त्यौहार मनाते हैं। अब आइए बात करते हैं अन्न के बारे में। तो फसल के त्यौहार पर तिल का बहुत महत्व होता है। तिल का किन किन रूपों में इस्तेमाल किया जाता है पता करो। आपने देखा होगा आपके घरों में आपकी मम्मी, आपके पापा तिल का जो है तेल लाते हैं बाजार से खरीद के, जिससे दिया वगैरह जलाते हैं। और काले सफ़ेद दो रंग के तिल होते हैं, आपने देखे होंगे। तिलों का इस्तेमाल आपके घरों में भी होता होगा, कई चीज़ों में जो है तिलों का इस्तेमाल लोग करते हैं। तो उत्तर होगा आपका कि फसल के त्यौहार पर तिल का बहुत महत्व होता है। तिल साबुत ही थोड़ा भूनकर रेवड़ियों पे आपने देखी होगी तिल रेवड़ियाँ, तिल पट्टी, तेलयू और आदि में खाया जाता है। आपने देखी होंगी रेवड़ियाँ, उन पे जो सफ़ेद सफ़ेद दाने से लगे होते हैं रेवड़ी पे। लोहड़ी के टाइम पे आपने रेवड़ियाँ खरीदी होंगी बाजार से, तो उन पे क्या लगा होता है? वो सफ़ेद तिल ही तो लगा होता है, तो आदि में खाया जाता है। इसमें औषधियाँ गुण भी होते हैं, यानी कि दवाइयों के गुण होते हैं। इसमें तिल जो है दवाई के रूप में भी इस्तेमाल किए जाते हैं। यह शरीर में उपस्थित जीवाणु और कीटाणु का दमन करते हैं, यानी कि उनका नाश करते हैं। शरीर को तिल गर्म रखते हैं। तिल को पीसकर चटनी में भी प्रयोग किया जाता है। तिल से तेल भी निकाला जाता है, जो मैंने आपको बताया कि दिया बत्ती जलाने के लिए आपके घरों में तिल का तेल जो है लाते हैं। प्रयोग खाने और दवाई के रूप में किया जाता है। तो तिल का प्रयोग जो है खाने और दवाई के रूप में किया जाता है। अब आइए जानते हैं यहाँ पर ख वाला प्रश्न, क्या तुम जानती हो कि तिल से तेल बनता है और किन चीज़ों से तेल बनता है और कैसे हो सके तो तेल की दुकान में जाकर पूछो। तो बच्चों, आपने यहाँ पर देखा, पूछा गया है कि किन किन चीज़ों से तेल बनता है। क्या आप जानते हैं कि आपने देखा होगा तेल जो है कई चीज़ों से बनता है। आइए हम आपको बताते हैं। जैसे सबसे पहले हमने आपको बताया कि तिल से जो है तेल बनता है, जिससे आप जो है बत्ती जलाते हैं, यानी कि तेल का जो दिया जलता है आपके घरों में, मंदिरों में जो जलाते हैं लोग, कई बार आपने देखा होगा कि वहाँ पर एक शीशी रखी होती है जिसमें जो है तिल का तेल पड़ा होता है। इसके बाद मूंगफली में भी तेल होता है, सरसों में तेल आपने सुना होगा, सरसों का तेल तो आपके घर में, सभी के घर में प्रयोग किया जाता है, सरसों का तेल और मूंगफली का भी तेल होता है, राई का तेल होता है, बादाम का तेल आप सिर के लिए लगाते हैं कि आपके घने और लंबे बाल हो जाएँ। नारियल का तेल आपने देखा होगा, आंवले का तेल आपने देखा होगा, आपके घर में होगा। और इसी प्रकार से सूरजमुखी यानी कि सनफ्लावर का भी तेल होता है, जैतून का तेल और नीम का भी तेल निकाला जाता है। आपने इसके बाद सोयाबीन का तेल भी देखा होगा और अन्य कई प्रकार के जो है तेल बनाए जाते हैं। कई प्रकार से जो है तेल का निर्माण किया जाता है। पहले तेल कैसे निकाला जाता था आपको मालूम नहीं होगा, लेकिन आप जो है घरों में पूछ सकते हैं, पुराने लोगों से आप इसकी जानकारी ले सकते हैं। पहले तेल जो है आजकल तो मशीनों में निकाला जाता है, पहले तेल कोल्हू द्वारा तैयार किया जाता था, यानी कि एक बैल होता था जो कि बीच में जो है तिल रखे होते थे, उस पर जो है एक लंबा लोह उसका लकड़ी का लट्ठा बांधा होता था और वो घूमता था वहाँ पर, और उस लकड़ी के लट्ठे से दब के जो है सरसों को जो है पीसा जाता था, उसमें से तेल निकाला जाता था। उसे कहते थे कोल्हू का बैल जो घूमता था वहाँ पर। तो पहले तेल जो है कोल्हू द्वारा तैयार किया जाता था। इसमें पशु को बांधकर चक्की चलाई जाती थी और उसमें बीजों को डालकर पीसकर तेल प्राप्त किया जाता था, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इस तरह से तेल निकालने की प्रक्रिया बहुत कम हो गई। अब मशीनों द्वारा बीजों को पीसकर गर्म करके तेल निकाला जाता है, परंतु अधिक गर्म करने के कारण इनमें मौजूद गुण भी कम हो जाते हैं, इसलिए कच्ची घानी का तेल ही अच्छा माना जाता है। तो बच्चों तो बच्चों यहाँ पर आप क्या समझे? यहाँ पर परंतु गर्म करने के कारण इनमें मौजूद गुण कम हो जाते हैं, इसलिए कच्ची घानी का तेल ही अच्छा माना जाता है। आपने देखा होगा बाज़ार में कच्ची घानी का तेल मिलता है, तो इसलिए माना जाता है, अच्छा माना जाता है, क्योंकि कोई भी चीज़ जो है गर्म करने पर जो है उसके जो गुण होते हैं उसमें और जो पोषक तत्व होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, इसलिए जो है कच्चा तेल जो है अच्छा माना जाता है। इसके बाद बच्चों किसान और चीज़ों का सफ़र आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखते हैं कि किसान और खेती बहुत से लोगों की जानी पहचानी दुनिया का हिस्सा है। आप भी तो जानते हैं खेती और क्या होती है, और विशेष रूप से शहर के ज़्यादातर लोगों को यह एहसास नहीं है कि हमारी ज़िंदगी किस हद तक इनसे जुड़ी हुई है। देश के कई हिस्सों में आज किसानों को ज़िंदा रहने के लिए बहुत मेहनत और संघर्ष करना पड़ रहा है। अगर यह जानने की कोशिश करें कि हम दिन भर जो चीज़ें खाते हैं वे कहाँ से आती हैं, तो किसानों की हमारी ज़िंदगी में भूमिका को हम समझ पाएंगे। तो बच्चों, क्या आप भी जानते हैं कि ये सारी चीज़ें जो हम लोग खाते हैं ये कहाँ से आती हैं? इन्हें जो है किसान अपने खेतों में पैदा करते हैं।
आपने देखा होगा आलू की पकौड़ी, आप देख सकते हैं यहाँ पर आलू की पकौड़ी, बर्फ़ी, आइसक्रीम, इन सब चीज़ों के बारे में नीचे दिए गए बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए जानकारी इकट्ठा करो और मेरी कहानी के रूप में उसे लिखो। तो आपने जो है इन सब चीज़ों को जो है इन जो आलू की पकौड़ी में, बर्फ़ी, आइसक्रीम में जो जानकारियाँ आपको मिलती हैं कि किस प्रकार से बनती हैं, कैसी बनती हैं, तो ये सब जानकारियाँ आपने बिंदुओं को इकट्ठे करना है, यानी कि इन सब चीज़ों को आपने जानना है, कोशिश करनी है जानने की और इकट्ठी करके मेरी कहानी के रूप में कहानी लिखनी है। तो बच्चों, इस प्रकार से आपने यहाँ पर देखा कि हमने आपको जो है इस पाठ का सारांश बताया और प्रश्नों के उत्तर भी बताए। ये जानकारियाँ आपको जो है कैसी लगी, आप जो है यहाँ पर जो है इस प्रकार से इन प्रश्नों को कैसे हल करेंगे, ये सब आपको जो है आगे सोचना है। और आइए आगे देखते हैं यहाँ पर कि किन चीज़ों से बनती हैं ये सब चीज़ें। हम आपको और बताने वाले हैं यहाँ पर किन चीज़ों से ये चीज़ें बनती हैं, इन चीज़ों को जन्म कहाँ से होता है, हम तक पहुँचने में उनका सफ़र क्या होता है, किन किन हाथों से होकर हम तक पहुँचती हैं, इस पूरे सफ़र में किन लोगों की कितनी मेहनत लगती है, ये सब आपको यहाँ पर हम बताने वाले हैं। इन लोगों में से किसको कितना मुनाफा मिलता है, ये सब आप यहाँ पर जानने वाले हैं। तो आइए जानते हैं सबसे पहले यहाँ पर उत्तर यहाँ पर देखते हैं। आलू की पकौड़ी के लिए मुख्य सामग्री आलू, बेसन, मसाले और तेल से बनती हैं। आप तो सभी जानते हैं, आपके घरों में भी बनते होंगे आलू की पकौड़ियाँ। तो इसके लिए क्या होता है, आलू, बेसन, मसाले और तेल की ज़रूरत यहाँ पर पड़ती है। और बर्फ़ी के लिए यहाँ जहाँ तक बात की जाए तो बर्फ़ी की, तो बर्फ़ी के लिए मुख्य सामग्री यहाँ पर आपको बता दें क्या होता है, खोया, घी, चीनी और इलायची का प्रयोग बर्फ़ी के लिए किया जाता है। आगे आइसक्रीम के लिए मुख्य सामग्री क्या हो सकती है, दूध, कस्टर्ड पाउडर होता है एक जो मार्केट में आपको मिल जाएगा, चीनी, क्रीम और चेरी का इस्तेमाल जो है किया जाता है। इसके बाद बच्चों यहाँ पर देख रहे हैं आपके ऊपर लिखी सभी आवश्यक सामग्री खेतों में घर पर किसान के हाथों से जन्म लेती हैं। बच्चों ये सभी चीज़ें जो है कौन पैदा करता है, किसान। किसान इन्हें उगाकर अथवा पैदा करके मंडी तक ले जाता है। मंडी में आड़ती इन्हें किसान से खरीद लेता है। इसके बाद वह नन्हे छोटे दुकानदारों को बेच देता है। उन दुकानदारों से यह सामग्री हम खरीद लेते हैं। इस सफ़र में यह सामग्री किसान, मजदूर और जो पैकिंग करने वाले होते हैं उनको कागज़ में लपेट के देते हैं। पैकिंग करने वाले, यातायात के साधन यानी कि जिन गाड़ियों से वो आता है, आड़ती और दुकानदारों से होती है, होती हुई हम तक पहुंचती है। तो इतनी आसानी से कोई भी चीज़ हम तक नहीं पहुंचती, उसके लिए बहुत सारे लोग बीच में जुड़े होते हैं। सबसे पहले उसे किसान पैदा करता है, फिर मजदूर लोग उसे इकट्ठा करते हैं, फिर वह पैकिंग होती है थैलियों में, पैकेटों में, उसके बाद गाड़ियों में भर भर कर उसे इधर उधर भेजा जाता है और फिर वो दुकानों में पहुंचती है और दुकानों से फिर हम खरीदते हैं। तो इस प्रकार से सारे जो सामान हैं ये जो है एक लंबा सफ़र तय करने के बाद हम तक पहुंचते हैं।
इस सफ़र में सबसे अधिक मेहनत किसान करता है, क्योंकि वह उसे खेती बाड़ी में सर्दी, गर्मी, बरसात कुछ नहीं देखता, उस, उसमें मेहनत करता है। लेकिन वह अधिक मुनाफा नहीं कमा पाता। लाभ का अधिकार हिस्सा आड़ती, व्यापारी और दुकानदार उठा लेते हैं। आगे यहाँ पर बात करते हैं खास पकवान की। तो आपके लिए प्रश्न, पहला प्रश्न है यहाँ पर गया। आप देख रहे होंगे यहाँ पर पहला प्रश्न देख रहे होंगे आप यहाँ पर गया शहर तिलकुट के लिए भी प्रसिद्ध है। गया कहाँ पर है? ये जो है बिहार में एक शहर है गया। यहाँ पर जो है ये तिलकुट के लिए प्रसिद्ध है। हमारे देश में छोटी बड़ी ऐसी कई जगह हैं जो आपने, जो अपने खास पकवान के लिए मशहूर हैं। अपने परिवार के लोगों से पता करके उनके बारे में बताओ। जैसे कि आपने देखा होगा कई प्रकार के जो है पकवान जो है कई जगह बनाए जाते हैं ख़ास तौर पर, और उस इलाके के नाम से वे प्रसिद्ध हो जाते हैं। हमारे देश में आपने देखा होगा मथुरा के पेड़े जो है प्रसिद्ध हैं, पश्चिम बंगाल का जो है रसगुल्ला प्रसिद्ध है, आगरा का पेठा, कंडा घाट का बेसन बर्फी और राजस्थान का घेवर प्रसिद्ध हैं। इसी प्रकार से आपके क्षेत्र में भी जिस चीज़ का जो जो भी पकवान जो है प्रसिद्ध हो आप उसका नाम भी लिख सकते हैं। इसके बाद आइए बात करते हैं पिछले दो वर्षों में तुमने काम वाले शब्दों के बारे में जाना, यानी कि जो पिछली कक्षाओं में आपने जो कुछ भी पढ़ा उसमें आपको कुछ न कुछ ऐसा मिला होगा जो कि आपके काम वाले जो है शब्द आपको मिले होंगे। इन शब्दों को क्रिया भी कहते हैं, क्योंकि क्रिया का संबंध कोई काम करने से है। नीचे खिचड़ी बनाने की विधि दी गई है, इसमें बीच-बीच में कुछ क्रियाएं छूट गई हैं, उचित क्रियाओं का प्रयोग करते हुए इसे पूरा करो। तो बच्चों यहाँ पर जो है एक आपको खिचड़ी बनाने का जो ये विधि बताई गई है, और जहाँ जहाँ आपको जो है बीच में कुछ नए शब्द भरने हैं या जहाँ पर जो आप देखेंगे ब्लैंक्स है यानी खाली जगह, वहाँ पर आपको स्वयं से कुछ शब्द लिखने हैं, जैसे कि छोंकना, पीसना, पकाना, धोना, परोसना, भूनना आदि। तो इस प्रकार से आप लिखेंगे। तो बंगाल में यहाँ पर जो है खिचड़ी जो है पाँच व्यक्तियों के लिए बनाई जाएगी, तो किस प्रकार से बनेगी, सामग्री यहाँ पर जो है आप लिखेंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पर सामग्री और मात्रा, तो यहाँ पर जो है अदरक 20 ग्राम लगेगी यहाँ पर सामग्री। पाँच व्यक्तियों के लिए यदि खिचड़ी बनाई जाएगी बंगाली खिचड़ी तो इस प्रकार से बनेगी। आपने देखा अदरक जो है कितनी लगेगी यहाँ पर 20 ग्राम अदरक की मात्रा होगी। इसके बाद लहसुन लगेगा तीन फाँके, यहाँ पर देख रहे हैं आप लहसुन तीन फाँके, इलायची के दाने तीन छोटी इलायची। इसके बाद दालचीनी, यहाँ पर जो है दालचीनी की ज़रूरत पड़ेगी एक बटे दो यानी कि एक अप, वन अपॉइंट टू जो है सेंटीमीटर का एक टुकड़ा दालचीनी का। और पानी यहाँ पर जो है चार प्याले लगेंगे आपके, चार कप के बराबर पानी। और मूंग दाल लगेगी वन अपॉइंट टू जो है प्याले जो है, यानी कि एक बटे दो प्याले आधा कप मतलब जो है आपका मूंग दाल लगेगी। इसके बाद सरसों का तेल लगेगा आपका तीन बड़े चम्मच। आप देख सकते हैं यहाँ पर तेज़ पत्ते यहाँ पर दो लगेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जीरा लगेगा थोड़ा सा आपका, आधा चम्मच जो है जीरा लगने वाला है आपका। प्याज बारीक जो है कटी हुई लगेगी आपकी, लगभग एक प्याज जो है आपकी कटी हुई लगेगी और चावल धुले हुए लगेंगे लगभग एक प्याला यानी कि एक कप। तो बच्चों इस प्रकार से फूल गोभी के बड़े बड़े टुकड़ों की कटी हुई जो है मात्रा होगी कितनी? 200 ग्राम। आलू छील कर चार टुकड़ों के कटे हुए दो दो आलू और मटर के दाने आपके कुछ लगेंगे यहाँ पर आधा प्याला यानी आधा कप जो है मटर के दाने आपको उसमें डालने पड़ेंगे। इसके बाद धनिया होगा आपके लिए पिसा हुआ धनिया एक बड़ा चम्मच, लाल पिसी हुई मिर्च एक छोटा चम्मच। आप देख सकते हैं यहाँ पर चीनी छोटा चम्मच। इसके बाद आप देख सकते हैं कि घी लगेगा आपका, बड़े चम्मच जो है घी लगेगा, दो बड़े चम्मच आपके जो है घी लगने वाला है इस खिचड़ी में। नमक और हल्दी अंदाज से आप इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद जो है बनाने की विधि आइए आपको बताते हैं कि किस प्रकार से ये बनने वाली है आपकी, आपके लिए जो है खिचड़ी किस प्रकार से बनने वाली है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इलायची, दालचीनी, लौंग में थोड़ा पानी एक छोटा चम्मच डालते हुए पीस लेंगे। अदरक और लहसुन को इकट्ठा पीस कर पेस्ट बनाएँगे। दाल को कढ़ाई में डालो और मध्यम आंच पर सुनहरी भूरी होने तक आप इसे भून लेंगे। अब दाल निकाल कर पीस लो। तेल को कुकर में डालकर गरम करो। तेल गरम हो जाने पर तेज चुटकुले तेज चुटकुले पत्ते और जीरा डालो। जीरा जब चटकने लगे तो प्याज डालकर सुनहरा भून लो। इसके बाद अब अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर कुछ मिनट तक उसे भूनो। धुली हुई दाल, चावल और सब्जी दाल डालो और अच्छी तरह से मिलाओ। शेष पानी जो है चार कप जैसे कि आपको बताया था डालकर चलाओ। कुकर बंद करो। तेज़ आंच पर पूर्ण प्रेशर आने दो। अब आंच कम करके चार मिनट तक पकाओ। भाप निकल जाने पर कुकर खोलो। मसालों का पेस्ट बनाओ। खिचड़ी घी, हींग, जीरा, साबुत लाल मिर्च से छौंक करके परोस, इसको परोस सकते हैं आप। गर्मा गर्म आप इसे परोस लो। तो बच्चों इस प्रकार से आपको खिचड़ी बनाने की जो यहाँ पर विधि बताई गई। तो बच्चों अब जानते हैं यहाँ पर गतिविधि में खाने से जुड़ी कुछ अनेक क्रियाएं भी सोचो। यहाँ पर जो है आप हमारे यहाँ खाना तरह तरह से बनाया जाता है। पुराने ज़माने की बात करें तो खाना जो है प्रेशर कुकर में नहीं बनता था। पहले यहाँ मिट्टी या पीतल के बर्तनों में पकाया जाता था। पकाने से पहले आवश्यक सामग्री में से कूड़ा करकट छांट लिया जाता था। उसके उपरांत सामग्री को धोया जाता था। ईंधन और समय की बचत हो सके इसलिए कुछ सामग्रियों को भिगोकर रख दिया जाता था। आपने देखा होगा कि आपकी मम्मी अभी भी जो है दाल वगैरह को जो है पहले से भिगो कर रख देती है ताकि ज़्यादा गैस की जो है मतलब ताकि ज़्यादा गैस जो है खर्च ना हो, पहले से थोड़ा वो गल जाए। इस, उसके पश्चात पकने के लिए डाला जाता है। पक जाने पर गरम गरम परोसा जाता है। इस प्रक्रिया में यदि कुछ व्यर्थ सामग्री बच जाए तो उसे पशुओं को दे दिया जाता है ताकि वेस्टेज से बच जाए। जो सामग्री नहीं दी जाती उसे खाद बनाने के लिए छोड़ दिया जाता है। इसके बाद बच्चों, यहाँ पर जो है इसी के साथ जो है आपका ये पाठ जो है पूरा हो जाता है। तो हमने आपको जो है आज पढ़ाया कक्षा पाँच हिंदी रिमझिम का दूसरा पाठ, फसलों का त्यौहार। तो बच्चों, पाठ आपको उम्मीद है कि बहुत अच्छा लगा होगा, जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी और इसी प्रकार आप जो है लगातार जो है इसी प्रकार से इन पाठों को आगे आगे हम आपको बताते जाएंगे, समझाते जाएंगे और आप देखते जाएं। आपका दिन शुभ हो। इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं और बच्चों, आप जो है इस पाठ को अच्छी तरह से याद कर लें और समझें और जब तक समझ ना आए इसको देखें और इनके प्रश्नों को जो है हल करें और याद करने का भी प्रयास करें।